हेलो, नमस्ते वरीबन, मा निले जा फेरी पनी आई सहे कुछू, मेरी यूटुब सनल में यहोटा नाया वीडियो लिए रा सो आज अन्ने के टाइम पसी मा यहाँ वीडियो बनावने फुर्शत पाये कुछू, साथे डिश्राबेंस पने थियो सो यह वीडियो मा आमateurs 10 को सिबिल इंजनेर हैं क्लास 10 सिबिल इंजनेर हैं को सारवियंग को हामेले टेक्योमेटरी यहर देशू अबर टेक्योमेटरी आपनी हामरो टापिक रहे को शाव мुले हाशो ऐ तांजेंसियल मेचर्ण Tangential method हमें ले काथ यूज गरने तो पहला तेव बोजुम जाती बेला हम्रो Stadia diaphragm fit गरेको छाई ना तेती बेला हमें ले Tangential method को यूज गर सु अब येस method मां के हुन्छवने हमी सांग यूटा targeted staff हून्छ त्योट targeted staff मां दूइटा target वनूम अथ्वा दुईटा भेन भनूं तेओ target श्टाफ माँ चाहिए दुईटा टार्गेट अथ्वा दुईटा भेन भनूंच अब आ हामीले कुने यह उता ठाव माँ हामरो इंस्ट्रूमेंट लाइज सेट गरेरा टेलेस्कोप ले हामिले बारी-बारी दोईटे वेंस मां हेटने करशू। जोसते एक्जाम्बल को लागी हामिले के भनना सक्षो भने। यदी मैले यहां एवटा मेरो इंस्ट्रूमेंट सेट गरेको शू। रो मेरो ग्राउंड के ही एस्तो सा भने। यहां मेले टार्गेट स्टाफ रागे को शू। रो एवटा टार्गेट यहां शो एवटा टार्गेट यहां शो। अब यह दुईटा को बीच को जुन डिस्ट्रान्स वा दुईटा टार्गेट को बीच को तेसले हामिले एसले डिनोट गर सू। कि our distance मानूं हां मिलाइ था चो अवा ममीरले प्राण गर सु वने एक्चोती महीले साइट गर35-ं7 को सु आवा यहां साइट गर्दा कही να कही एंगल चाहिए को सा महीं यह छाहिए को साइट आप yeah स्टाफ स्टेशन एक सिलाइसलाइब लाई पी वनुम तो यह ओर पी को बीज़ को जुन यह होरिजनल डेशांस दी शत्यों ओ अलाई चाहिए को तेश पस हारी जी मानो यदि यो मेरो लाइन आप साइट सा वने था लाइन आप कॉलिमेशन सा वने योजन मेरो वी को वैल्यू सा यो वी को वैल्यू मालाई चाहिए कहुन सा तो यो सब आ हामीले अब कसर निकालने त्यो कुरा हेर छो तो इन इस मेथड़ न तैली अगल मालाई था शा अव महीले यो डी कैलकुलेट गानू परने सा यो वी कैलकुलेट गानू परने सा त्यस पसारी इसको आरल पनी कैलकुलेट गार शो तो इसको लागी चाहिए the horizontal and vertical distances are then calculated as follows एती गरी सगे पसारी है दोईटा target मा हेरी सगे पसारी हामीले के गानू परने तो horizontal distance रो vertical distances कैलकुलेट गाने अब यो कैलकुलेट गानलाई हामी संगा तीन ओटा केस हुन सा case 1 when both the observed angles are angle of elevation case 2 when both the observed angles are angles of depression when one of the angles is angle of elevation and the another one is the angle of depression so अईले हामीले case 1 हेर देशाँ when both the observed angles are angles of elevation so यहां हेरों इसको लागी figure चीं कास्ता हुन सा बाने यहां यो जुन देखाई एको सा यो सा मेरो ground surface black ले तेस पसारी चीं योटा कुनी point मा हामीले हामीले हामरो instrument set गरे का साँ O point मा, so O point भने को मेरो instrument station भायो, so यहां मिले ना साक्षों O is the instrument station, yes तेस पसारी कुनी point P मा महिले मेरो staff राखे को चुछ, target staff, so योजन P point सा त्यो P point भने को के वायता staff station भायो, ठीक सा तेस पसारी चीं योजन point सा जहां मेरो telescope लागे को सा, त्यो point लाई महिले O dash वने, मेरो instrument मेरो जहां telescope लाई महिले O dash वने अब मेरो staff, जुनकी यहां प्लेस करे को सा, P point मा, त्यो staff मा, B point मा योटा target सा, योटा target सा, A point मा, that is, upper vein रो lower vein, upper vein is A, and the lower vein is B रो दुईटे को बीच को distance हामिले था सा, S, so दुईटे target से ही non distance apart हुन सा, यो distance हामिले पहले देखी था हुन सा अब हामिले यो point बाट, सब बंदा पहले A मा sight गरीं, जुसले ठीठा one angle बनायो तेस पचारी फेरी माईले यो O dash बाट, B मा sight गरे, अनि तेसले कती angle बनाया को सा, ठीठा टो अब एंगल को सांगा बनाया को सा, यो जुन लाइन अफ कोलिमेशन गई रासा मेरो horizontal line, तेस पचारी यो जुन क्यूपइंट सा, यो क्यूपइंट, O dash Q यो बने को मेरो लाइन अफ कोलिमेशन, अब गिवन मासा के के हुन सा, तो O बने को the instrument station, ओके, तेस पचारी यो is O, the instrument station, तेस पचारी बने को सा, O dash, the position of instrument axis, ओके, तो O dash is the position of instrument axis, यो जूपइंट सा, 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 यो जूपइंट स S, which is the staff intercept, so A, B, S लाई, staff intercept वानिन्छा, S ले दिनोट गारिन्छा, तेस पछारी, अजय एरूम तके किसा, B, Q is equal to V, is equal to the vertical distance between, अलाई, horizontal लाई, the vertical distance from the instrument axis to the lower बेन, या B, Q, वाने को, V ले दिनोट गारेका, अजय एका सह, this is the vertical distance from the instrument axis, यो समिरो, instrument axis को point, यहां बात, यो जूलोर बेन श, यो दोई टाको विच को जूलोर बेन श, तेसलाई मा इले बेले दिनोट गारेका सु, तेसले गरी, और को समा संग, O, Q, which is equal to D, and this is equal to the horizontal distance from the instrument station O, to the staff station P, ओके सो ओ डास क्यू ओ डास क्यू अने को यहां देखी यहां सम्मा सो एसलाई महीं ले डी ले डिनोट गरेको विच इस दो होरीजन्टल डिस्टैंस यह दीटा को बीच को तेस पसारी आँशा पीबी इज उकल टू एच दा हाइट अब दा लोर भेन अबाव दा फुट अब अब दा मिंग चे इस अड़िने कर सो डाट इस घ्राउंड बाट लूर वन समको जून हाइट अब ग्राउंड वाने को जून पॉयंट मा अमिले स्टाफ प्लेस गरेको आ तेसको बटम पॉयंट फूट अब दा स्टाफ फूट अब देखी लॉर वेन समकों हाइट लाई रवर्भेन लौर्व था सीठी आयो किला अमिले विल dakil हमने को सिस्पार भिच को डिस्चानल अम्स ठीठा टू भाई, सो यू सभी चाहिए आमरो सेम होने चाहिए सब भाई मा, तेस पशारी, एंगल A O' Q, फिगर मा है रूमता, एंगल A O' Q, यो गने को ठीठा गन, वर्टिकल अंगल टू अपर भेन, तेसे गरी, एंगल B O' Q is एकल टू ठीठा टू, वर्टिकल अंगल टू भेन, सो B O' Q, इस थीठा टू, विच इस द वर्टिकल अंगल टू लोर भेन, अब मलाई चाहिए को स, D को वैल्यू, मलाई चाहिए को स, V को वैल्यू, र मलाई चाहिए को स, RL of P, यो P पैंट को RL पनी चाहिए को स, मलाई, सो यो तीन टा कुरा महिले फाइंड गरनू पर यो जो फिगर देखिरा सो, यो फिगर को जिमेट्री बाता, महिले क्ये गरेता एक चोटी, यह शान, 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 राइट, एंगल, ट्रेंगल, B, O'S, B, O'S, अनि Q, B, O'S, अनि Q, यो B, O'S, क्यों मा, केही इस तो बन्छा होला, ठीक चाहिए, लो, इस तो केही बन S and Q, इसतो केही इननला बन्यों, अब यो ट्रेंगला योजन, हाइट छ, V, राइगे जो दी राइजन, on деся眼 अउगल 10 theta 2 लेखना मिल सामीले सो महीले किये गरना सक्षू था फ्राम फीगर V is equal to D tan theta 2 यह गाने को मेरो एक्वेशन 1 भायो एती समता महीले बुजेगा थाम अब त्यस पचाड़ी यदी महीले अब और कोट रेंगल एजिम गरे भने और को रेंगल अब महीले को ने जिम गरना सक्षू रहूंता राइट एंगल रेंगल और कोट रेंगल और कोट रेंगल अब यहां बाता फेरी महीले यदी राइट एंगल को फार्मूला लगाये बाने ओपेरी य उते राइट आ एंगल बना मैं यो एंगल मे रोके वाया व ट्वीटा वन बाया यो जण डिस्टैंसा सा यू डिस्टैंस मे रोधी नायं हों चा फेरी पंडी तम हीट सा अबले अ ओढ़ संह stewardship को हाइट योसलमे रो मे सब और स्फिग को समय को हाई था प्नांख मटा को एं देखिए समय कर देखिए श्रह यहां देखिए उन्हां भी सो एक यूई लाइ इस प्लस भी लेक्छु विल झल सो यह दी ठीन हैइसंड मटा दिकता को फर्मुला लगाय वने ट्न टिटें टिक्च्रम दो यांद प्लस भी बाई D लेखना मिल्यों है S प्लस भी बाई D लेखना मिल्यों अब एसे लाय हाई मिले एता तिर लेखं तो एक जो टी एंद अब यूट रेंगल बाता यह कोसर यह मैंले यहां मैंचन गर देख सुए मैंले यहां यहां के सा भने तैन ठीठा वन यह वनेगो ठीठा वन थियो की ना यह ठीठा वन एंगल बनाए का सा तैन ठीठा वन इस एक्वल टू एस प्लस वी बाई दी एसको मतलब के उता एस प्लस वी इस एक्वल टू टी टैन ठीठा वन लेखना मिल सा एती सम्मा तो बोजी मा मिले आई ना अब यह एक्वेशन मा यदी माईले यहां वी को वेल्यू पूट गर सो वने मालाई कियां सा एस प्लस दी टैन ठीठा टू इस एक्वल टू टी टैन ठीठा वन एसा महीले के गरे ना जस महीले के गरे यहां जुनियो वी को वेल्यू आये को सा दी टैन ठीठा टू तेसला उठायरा महीले यहां राखी दिये यह एक्वेशन मा ठीक्षा अब, S is equal to D tan theta 1 minus D tan theta 2 यो D tan theta 2 लाई मा इले, side change गर दिये So, S is equal to D, common लिदा, tan theta 1 minus tan theta 2 अब, S is equal to D tan theta 1 minus tan theta 2 अब, S पचाड़ी, मैं ले योदी, योज़न tan theta 1 minus tan theta 2 लाई मा इले, अब, S by tan theta 1 minus tan theta 2 लाई अब, S is equal to D, D is equal to S by tan theta 1 minus tan theta 2 लाई अब, S अब, S लाई equation 2, अब, S फेरी, D तो मा लाई, आई साक्यों है ना, यदी मा लाई S थासा मा ले, theta 1 लाई, theta 2 थासा वाने हाँ मिले d को value easily find गणा सक्षू अब from equation 1 equation 1 मा के थियो v is equal to d tan theta 2 माला v पनी चाहिए को छ so v is equal to d tan theta 2 अब यहाँ d को value मासा अब छदेशा अब equation 2 बाट d को value लिये रहां मैले s मा राख दीन छू so v is equal to d को ठाउ मा आब मैले s by 10 theta 1 minus 10 theta 2 into 10 theta 2 पनी चाहिए याँ मल्टिप्लाई मा into 10 theta 2 so यो बाई मेरो equation 3 याँ रहा याँ डी को value पनी आयो v को बालू पनी आयो अब मालाई चाहिए को छा rl of p so rl of p को लागी यारों डायरेक्ली ताहां मीले पाऊँ देनों होला है rl of p बने को यदी मेरो कुने योटा डाटम लाइन सावने यो डाटम लाइन बाट पी को हाइट काती सा अब तेसको लागी मालाई यो इंस्ट्रूमेंट को यदी rl था चा वने इंस्ट्रूमेंट को योजन पॉइंट चाह यो रिडिंग जोडे रो माईले हाइट अप इंस्ट्रूमेंट निकालना सक्षू सो यह सब बन्दा पहएले rl of p को लागी यह यदी ओ हाइट अप इंस्ट्रूमेंट मा एती जोडे वने मालाई के याउंछ आ अर आल अल अप याउंछ तो डारेक्ट वेल्व माला था शाई ना इसको लागी माले के गर्शो ता योजन टूटल वी शानी यो वी बाट यदी माले यो एच घटाई धीये वने वी तो मैले यहां find गरेक्ष scout योजन ढर्ये वी तो मैले kye find गरे s 10n2 10n2 ऐले फोर्मूला वा difáind गरे और यह त्याई शाऌतरि माले वी खनेको शार माला एच पनीत था उन्छ योजन लवर वेल्ड उन्छ तेसको height कती साथ leff त्योगुरा मसा था ना वन्छ सो तिस को लागिए अवा LED कीय गर सहो वने हाइत अपर इंस्ट्रूमें यहां समाको हाइट आयो हाइते को यह हाइट cinq है यह हाइट मलाई आई शागे को सा अवा मलाई चाहिए है को सा यो हाइट, शो एती प्लस एती गरे वने, आरेलव पी आउंसा, तर यो डाइरेक्ट तांओ देना मलाई, यो भने को कती हुन्छा वने, V-H हुन्छा यो, यो भने कती हो, V-H, V भने को एती, रो यो V बाट, यदि महीले एती पार्ट घटाइ दे देचु वने, मलाई, एती पाट मात्रें बहुत छाब होगे ना सो यहां मेले के लिखना पाए हाइट अप इंस्ट्रूमेंट प्लस भी माइनस एच तो यह आरल अफ पी पनी आयो सो मह संगा वखे के फॉर्मूला आयो भने यदी दुटे एंगल एंगल सफ एलिवेशन छाब हने टेंजेंशियल अश्रम नॉंबर वन महा अई हॉरलिजन्टल डिस्देंश दी इकल डू मैणस टेन टेनटा 2 आओ ठीठा 1 नगट एंट याद रहे नवने फॉर्मूला को लागी जस्ट की याद राखने ठीटा 1 वनेखो थूलो बैलियर ठीटा 2 वनेखो सानो बैलियू फो ठीटा अनु बार दिने, बार, नमबर 2, V is equal to S into tan theta 2 divided by tan theta 1 minus tan theta 2, equation 1, sorry, अईले लाई तो यह equation 2 भाईजायो कोशा, solve बार दा, equation 3, रत्तेश पचारी चाहिए, RL of P is equal to height of instrument plus V minus H, L equation 4 बार दिम, यो तिन्टा formula चाहिए, याद हुनू पर्यो, इसको derivation पनी सोध दिना सक्षा, long question मा, चाहिए, यहाँ अवाट नमेरिकल पनी सोध दिना सक्षा, 2 mark वाला मा, यो कुण केस हो तो, when both the observed angles are angle of elevation, जसको लागे, हाँ मिले formula डेराइब गरेको हो, अब चीटो चीटो बार अला वाने, तो यह ले वीडियो सो लो गरड़ा पनी, फेरी पनी, यहना सक्षा, रा, मेरो Facebook page पनी, सिलिंजरी निंग्स बनने, अब इसको PDF में ले त्याहाँ पनी ह केस्टु मा के वने को चा, when both the observed angles are angles of depression, that is, यो जन लाइन अप कॉलिमेशन चा, यो लाइन अप कॉलिमेशन वन्दा, लाइन अप साइठ हरो दुटी केशन तो लाशन, जती वेला हमरो ground level धेरे तोला होन चा, यो सा मेरो foot of staff, यहां ची staff रागे को चुँ, यहां बाटाब र वीडियो लाइक गाना, यहां सब्सक्राइब गाना, रसाथ भार्चांगा शेर गाना, ना विर्चिन तेंक यू